दोस्तों, suzlon energy की बात करें तो स्टॉक में फिर से पॉजिटिव माहौल बनना शुरू हुआ। आज भी हमने पॉजिटिव क्लोजिंग देखी है 80 के ऊपर। अब आप ये देख ही सकते हो कि स्टॉक काफ़ी ज़्यादा दौड़ चुका है। आठ रुपये से इसने जो दौड़ना शुरू किया था अस्सी तक आ चुका है। आने वाले समय में ये कहाँ तक और जा सकता है, इसमें आगे की क्या संभावना उसको समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। वैसे suzlon energy का जो मैनेजमेंट है वो लगातार एक के बाद एक बहुत सारे फैसले कर रहे हैं। ये सारे फैसले बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है, असर उसका आने वाले समय पॉजिटिव ही देखने को मिलेगा। इस समय क्या हमें सुजलॉन में निवेश करना चाहिए, मार्केट एक्सपर्ट क्या कह रहे हैं सुजलॉन को लेकर, क्योंकि वो मार्केट एक्सपर्ट जो दो साल पहले इस स्टॉक को कचरा समझते थे अब उनके लिए गोल्ड बन चुका है। तो क्या वाकई में इस गोल्ड में दाव लगाना चाहिए, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से ज़रूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले सुजलॉन के कारोबार की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत ही पॉजिटिव हुई 80.64 पर, क्लोजिंग थी फ्राइडे की 79.95 पर, यानी 80 से नीचे। इंट्राडे में 79.21 का लो भी बना। इसका मतलब ये कि स्टॉक के अंदर आप देख कि प्रॉफिट बुकिंग हावी स्टॉक थोड़ा नीचे आया, लेकिन जो निचले लेवल से खरीदारी लौट के आई उसने 82.45 का हाई बना दिया। स्टॉक ने काफ़ी अच्छी दौड़ लगाई। अंत में क्लोजिंग 80.80 के आसपास रही, जहाँ पे 1.06% की तेजी देखने को मिली। तो क्लियरली आप देख सकते हो स्टॉक ज़्यादा नीचे जाने की संभावना बिल्कुल नहीं है। जैसे निचली तरफ स्टॉक थोड़ा जाएगा, काफ़ी अच्छी खरीदारी लौट के आती, बड़े फंड हाउस जम के खरीदारी करें। और ये आपको क्लियरली म्यूचुअल फंड के जो लेटेस्ट आंकड़े उसके माध्यम से भी समझ में आ जाएगा कि किस तरह से यहाँ पे जम के खरीदारी हो रही है। बड़े बड़े म्यूचुअल फंड ने यहाँ पे एंट्री कर ली है। अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो पिछले पाँच सालों में जिसने निवेश किया उसको मल्टीबैगर रिटर्न मिला है करीब 1755% का। थ्री ईयर की बात करें तो इसने 1234% का बम्पर रिटर्न दिया और स्टॉक ने लोगों को मालामाल कर दिया है। पिछले एक साल में ही 307% की बम्पर तेजी बना चुका है स्टॉक, यानी आपका जो निवेश है वो पिछले एक साल में ही 300% से ऊपर का है। थ्री मंथ के हिसाब से भी देखें तो यहाँ पे 89.91% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया स्टॉक ने, या ये कह सकते हैं कि तीन महीनों में इन्वेस्टमेंट आपका डबल हुआ है। पिछले एक महीने में 47.96% यानी लगभग 48% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया स्टॉक। स्टॉक लगातार दौड़ रहा है और वनडे के हिसाब से वन परसेंट के आसपास की तेजी है। अब इस महीने की शुरुआत में अगर स्टॉक देखें तो आपको 67.98 यानी अड़सठ रुपये के आसपास स्टॉक दिखाई देगा। ये 68 का जो स्टॉक है वो लगातार दौड़ते हुए 13 अगस्त को 84 का इसने हाई बना दिया, बिल्कुल एक फ्रेश 52 वीक का हाई बनाया था। काफ़ी अच्छी दौड़ लगी। उसके बाद में इसमें प्रॉफिट बुकिंग हावी हुई। 14 अगस्त को इसमें क्लोजिंग निगेटिव रही है 76.77 पर लोअर सर्किट के साथ। उसके बाद में 16 अगस्त और 19 अगस्त दो दिन इसने फिर पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। स्टॉक फिर से 80 को क्रॉस किया है, यानी निचले लेवल से 76 से स्टॉक ने फिर दौड़ना शुरू कर दिया है, क्योंकि स्टॉक का देख सकते हो कि करेक्ट भी ज़्यादा हो चुका है, तो अब यहाँ से एक अच्छी तेज़ी की संभावना बन सकती है।
अब suzlon energy का जो बोर्ड है उन्होंने लगातार बहुत सारे अच्छे फैसले लिए। अब एक जो बड़ा इन्होंने फैसला लिया है कि कंपनी अपनी सुजलॉन की जो सब्सिडीज कंपनी है सुजलॉन ग्लोबल एनर्जी लिमिटेड, ये सुजलॉन ग्लोबल सर्विस लिमिटेड का जो मर्जर है वो suzlon energy में होने जा रहा है। इसके लिए इन्होंने जो डेट रखी थी वो इस साल के अंत तक रखी थी, यानी इक्कीस एक दिसंबर 2024 तक कंपनी मर्जर करने जा रही थी। लेकिन ये जो फैसला है इसको अब बहुत जल्द करने की तैयारी सुजलॉन ने कर ली है और सुजलॉन ने एनसीएलटी से रिक्वेस्ट किया कि जल्द से जल्द उनको मर्जर की इस प्रक्रिया में अप्रूवल दे दिया जाए, रजामंदी दी जाए। तो उन्होंने 15 अगस्त 2024 से डेट बताई कि जो भी आपको डेट मिले आप उस डेट को दीजिए, हम अपनी जो मर्जर की प्रक्रिया उसको आगे बढ़ाना चाहते हैं। यानी एक तरफ तो आप देख रहे हो बहुत सारी कंपनियों में जो मर्जर की प्रक्रिया वो बहुत लंबी चल जाती है, उसमें समय लगता है प्रोसेस में, लेकिन यहाँ पे कंपनी अपना जो खुद डेट दी उस डेट से बहुत पहले मर्जर करना चाहती है। इससे एक बात तो क्लियरली समझेंगे कि मैनेजमेंट बहुत तेज़ी से काम कर रहा है और उसका असर पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। और इस मर्जर होने के बाद कंपनी को बहुत सारा बेनिफिट होगा, खर्च में काफ़ी ज़्यादा कमी आ जाएगी। फिलहाल suzlon energy के मार्केट कैप की बात करें 1.11 लाख करोड़ तक पहुंच चुका है। और ये लोग जो कहते थे कि ये suzlon energy कभी भी 1 लाख करोड़ का मार्केट कैप क्रॉस ही नहीं कर सकता, penny stock है, वो अब देख सकते हो कि ये 1 लाख करोड़ का मार्केट कैप क्रॉस भी कर सका, उससे काफ़ी ऊपर चला गया है और आने वाले समय इससे भी शानदार रिटर्न दे सकता है। कोई मैटर नहीं करता जब कंपनी अपना काम काज अच्छे से करती है तो। वैसे यहाँ पे देखिए सेंट्रम वेल्थ के आदित्य अग्रवाल ने यहाँ पे इसमें स्टॉक में ख़रीदारी की सलाह दी है। इन्होंने जो इसके पोटेंशियल टारगेट 94 102 के बताए, यानी स्टॉक 102 तक जा सकता है और इमीडिएट रेजिस्टेंस 80 से 82 के आसपास, जहाँ पे इसने स्टॉक ने आज देखे क्लोजिंग दी है। इस लेवल पे थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, लेकिन फिर एक तेज़ी से स्टॉक आगे बढ़ेगा और एक अच्छा रिटर्न देगा, 102 तक जा सकता है। लेकिन यहाँ पे स्टॉप लॉस 64 का आपको लगा लेना चाहिए और जिसको फ्रेश एंट्री करनी है वो 70 से 68 के स्तर पे एंट्री के बारे में सोचा जा सकता है। दूसरी तरफ जियोजित फाइनेंशियल सर्विस ने भी स्टॉक में बाय की रिकमेंडेशन किया, वो बहुत ज़्यादा बुलिश है इस समय और उनको लगता है कि कंपनी की जो ग्रोथ रेट है वो काफ़ी अच्छी रह सकती है। आने वाले समय कंपनी का सी और आर ओ ई में अच्छी खासी सुधार देखने को मिल सकती है। फाइनेंशियल ईयर 2024 से लेकर 26 एक गोल्डन पीरियड साबित हो सकता है कंपनी के लिए और इसके पीछे वजह लगातार मिलने वाले ऑर्डर, इसके अलावा सरकार की तरफ से जो टेंडर जारी किए जा रहे हैं और इस सेक्टर में जो डिमांड है वो सबका मिला जुला नतीजा होगा कि आने वाले समय जो ब्रोकरेज फर्म ने प्रेडिक्ट किया है कि जो रिवेन्यू है 53% के आसपास रिवेन्यू ग्रोथ हो सकता है और देखिए कि जो सी ए जी आर है वो 66% के आसपास रह सकता है। तो कुल मिला के बेहतर प्रदर्शन कर सकता है आने वाले समय सुजलॉन। दूसरी तरफ अगर आप देखो लक्ष्मी श्री के अंशुल जैन भी स्टॉक को लेकर बहुत ज़्यादा बुलिश है, एटी के आसपास खरीदारी देखने को कह रहे, उनको लग रहा है कि नियर टर्म में ये 90 को आराम से टच कर सकता है और चार्ट पैटर्न इस समय बुलिश है जो इसको 90 पे लेके जाते हुए दिखाई देंगे। तो इस समय लगभग सभी ब्रोकरेज हाउस काफ़ी ज़्यादा बुलिश है।
तो यहाँ पे देखिए लक्ष्मी श्री के अंशुल जैन का कहना है कि 82 का एक ब्रेकआउट दे दिया तो ये 90 तक आराम से टारगेट दिखा सकता है। दूसरी तरफ तो SEBI registered market expert Manish Shah भी स्टॉक को लेकर बुलिश है और उनके हिसाब से स्टॉक आने वाले समय 105 से लेकर 110 के टारगेट दिखा सकता है। शॉर्ट टर्म में अगर डिक्लाइन होती है तो 65 से 70 के लेवल देखने को मिल सकते हैं। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को स्टॉक को होल्ड करके रखना चाहिए, आने वाले इसमें एक शानदार रिटर्न इसमें आ सकता है। तो कुल मिला के जितने ब्रोकेज हाउस है वो बहुत ज़्यादा बुलिश है और अब 100 के आसपास के टारगेट दिखाई दे रहे हैं। तो ये संभावना दिख रही है क्लियरली, क्योंकि बड़े फंड हाउस ने जम के खरीदारी शुरू की है। और अगर आपको इसको अच्छे से समझना है कि किस तरह से बड़े फंड हाउस जम के खरीदारी करें तो इसके 31 जुलाई का लेटेस्ट म्यूचुअल फंड के जो आंकड़े उनको देखना चाहिए हमें। तो यहाँ पे देखो कि H S B C mid cap direct ने देख सकते हो कि 627 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, उनकी holding 6.23% month on month basis पे बढ़ी है। Motilal Oswal mid cap direct ने 346 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है और उनकी होल्डिंग भी 25% मंथ ऑन मंथ बेसिस पे बढ़ी है, यानी इन्वेस्टमेंट उन्होंने लगातार बढ़ाया है। Motilal Oswal large and mid cap direct ने 281 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, उनकी होल्डिंग भी 21.95% मंथ ऑन मंथ बेसिस पे बढ़ी है। इसके अलावा एक्सिस मिड कैप डायरेक्ट ने 211 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, उनकी होल्डिंग अनचेंज है। इसके अलावा इन्वेस्को इंडिया डा-, कॉन्ट्रा डायरेक्ट ने 178 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, होल्डिंग में कोई बदलाव नहीं हुआ है। एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी डायरेक्ट ने 167 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, होल्डिंग का कोई भी इसमें मंथ ऑन मंथ बेसिस पे बदलाव नहीं हुआ है। इसके अलावा मोतीलाल ओसवाल एल्स टैक्स सेवर ने 166 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया, उनकी holding 15.67% month on month basis पे बढ़ी है। इन्वेस्को इंडिया फोकस फंड ने 145 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, उनकी holding 35% month on month basis पे बढ़ी है। इसके अलावा यूटीआई मिड कैप डायरेक्ट ने 141 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, 71% की holding month on month basis पे बढ़ी, यानी उन्होंने अपना फ्रेश इन्वेस्टमेंट किया यहाँ पे। इसके अलावा अगर आप देखें तो HSBC large and mid cap ने यहाँ पे 137 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया, उनकी holding 18.71% month on month basis पे बढ़ी है। तो यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा निवेश किया है, जिसका निवेश बढ़ा, तो वो है मोतीलाल ओसवाल, काफ़ी बड़ा निवेश किया है और HSBC mid cap ने भी यहाँ पे अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। तो कुल मिला के म्यूचुअल फंड जम के खरीदारी करें, ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है कि सुजलॉन जैसे स्टॉक में निवेश किया जाए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बड़े ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.